नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका स्पेशल लिंक ब्लॉग में। मैं हूं दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करते हो सभी अच्छे होंगे और हमेशा भगवान से यही प्रार्थना करते हो जितने भी मेरे यूट्यूब फैमिली है या फिर जो भी मेरा लवर और चाहने वाले हैं हमेशा खुश रहे, उन्हें किसी भी तरह की कोई भी परेशानी ना हो, भगवान उन्हें परेशानियों से दूर रखे। तो दोस्तों फाइनली आप लोगों को दुआ जो है बहुत ही ज़्यादा रंग लाई है, यानी जितने भी माएँ और भाइयों ने दुआएं मांगी है, सच कहो तो दुआ रंग लाई है। जी ये है हमारा हॉस्पिटल में आखिरी दिन, आखिरी तारीख और आखिरी ही हो, यही भगवान से हमेशा कामना करती हूँ। तो ये है वो कार्ड जिसे फोटोकॉपी करा के एक कॉपी जो है देना पड़ेगा हॉस्पिटल वालों को, और जो भी रिपोर्ट वगैरह है वो तो पिछले बार भी उन्होंने रख लिया था। शायद रिपोर्ट रखने का कोई उनका नियम या फिर कुछ होगा हॉस्पिटल के अकॉर्डिंग, जो भी हो मुझे क्या करना है, बस बच्चा सही हो गया, इससे ज़्यादा और कुछ चाहिए भी नहीं। बस भगवान से हमेशा यही कामना करती हूँ कि दोबारा हॉस्पिटल मतलब किसी भी हॉस्पिटल में ना जाना पड़े, हर माँ यही चाहती है। लेकिन क्या करें, जब तबीयत कुदरती ख़राब हो जाती है ना तो कोई कुछ नहीं कर सकता, बस इसी को फ़ोटोकॉपी कराना है, उसके बाद में उनको आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी के साथ में इसे देना है। और नीचे वाला जो फ्लोर है यानी ग्राउंड फ्लोर जो है वहाँ पे कुछ प्रोसेस वगैरह होगा। तो फाइनली प्रोसेस वगैरह करने के बाद में हम निकल चुके हैं हॉस्पिटल की जो बेड है ना वहाँ से निकल चुके हैं और नीचे उतर रहा है और हम रह रहे थे फर्स्ट फ्लोर पर। देख सकते हैं कितना बड़ा हॉस्पिटल, कितना क्लीन है और कितना मतलब अच्छा है, स्वच्छ है। तो हम आ रहे हैं यहाँ पे और छोटू आज जो है थोड़ा जिद्दी बना हुआ है, उसका मन नहीं है, मतलब वो नहीं चाह रहा है कि वो पैदल चल के जाए, उसे गोदी ले लूँ, लेकिन मैं गोदी कैसे ले लूँ। एक तो मेरे पर्स है, ऊपर से एक दो बोतलें हाथ में जिसमें दवाई वगैरह ओ आर एस के पानी वगैरह रखी हुई है। ओ आर एस यहाँ पे मिल नहीं रहा था तो इसलिए मैं नहीं चाहती उस पानी के बोतल को फेंकूँ, लेकिन वो जो है थोड़ा जिद्दी टाइप का बना हुआ है। और ये है गणेश जी महाराज, मैं जाते जाते उन्हें कह रही हूँ हे प्रभु अब दोबारा से मेरे बच्चों को इस संकट में मत लाना, क्योंकि मेरा बच्चा ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दुखी है। सोनू मेरे से हॉस्पिटल में कई बार सवाल कर चुका है कि मम्मी सभी का पापा आता है, सभी का देखो कौन कौन आ रहा है, हमारा कोई नहीं आता। तो मैंने उसे एक ही बात बोला है, बेटा जो लोग वापस चले जाते हैं ना, तो कहता है ऐसे कौन सी जगह चले गए कि जहाँ से वापस नहीं आ सकता है, हर लोग तो जा रहे हैं आ रहे हैं, लेकिन वो क्यों नहीं आ सकता। तो मैं उसे कैसे समझा सकती हूँ, और बच्चा है मैं उसे समझा भी नहीं सकती। और मैं उसको हमेशा उसका जो ध्यान होती है ना, यानी पापा की तरफ उसे भटकाने की कोशिश करती हूँ, कई बार सक्सेस हो जाती हूँ, कई बार नहीं भी होती हूँ। तो फाइनली देखिए दोनों बच्चे यहाँ पे बाहर निकल चुके हैं और ऐसा लग रहा है कि जेल से जैसे कोई कैदी छूटता है ना, कैदी की तरह मतलब महसूस हो रहा था, क्योंकि इतने दिनों बाद अगर निकलते हैं ना, दस पंद्रह दिन बाद में, तो दिमाग की है ना पूरी तरह से हालत ख़राब हो जाती है। और बाहर निकलते हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं नज़र आ रहा था। और और दिन तो है ना गेट के बाहर बहुत सारे टोटो ऑटो सब कुछ मिल जाता है, लेकिन आज पता नहीं किस कारणवश कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, पूरा रास्ता वगैरह सब कुछ सुनसान है। तो मैं सोच रही हूँ थोड़ी देर पैदल चल लेती हूँ और आगे शायद मिल जाएगा मुझे कोई भी बस वगैरह या कोई भी टोटो वगैरह। लेकिन बच्चे हैं ना, तबीयत ख़राब है, इतना दूर सफ़र नहीं कर पाएंगे और दोनों बच्चे हाथ पकड़ के चल रहा है साइड से, लेकिन दूर दूर तक है ना कहीं पे भी टोटो वगैरह नज़र नहीं आ रहा है, समझ नहीं आ रहा है कैसे क्या करूँ कैसे नहीं करूँ। और मैंने ओला जो होता है ना उसे भी बुक करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पे भी दो बार कैंसिल हो गया, अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, तो समझ नहीं पा रही हूँ क्या करें क्या नहीं करें। तो फाइनली बहुत दूर तक हम जा चुके थे, लगभग एक किलोमीटर पैदल। उसके बाद में हमें एक टोटो नज़र आ रहा था, लेकिन वो चलने के लिए तैयार हो जाए, बस वही बहुत है। और देखिए मेरी हुलिया, ऐसा लग रहा है कोई कैदी सा निकल गया हो, क्या कर सकते हैं हुलिया का, किसको क्या करना है। एक इंसान अगर दस बारह दिन तक नहीं नहाएगा ना तो उसके साथ में यही हालत होगा। बस मुझे इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी है कि मेरे जो बच्चे हैं वो पूरी तरह से सही हो चुका है। मुझे इससे ज़्यादा ना तो हुलिया का टेंशन है, नहीं खुद का टेंशन है। तो फाइनली टोटो मिल चुका था। सोनू इस तरफ़ बैठा हुआ है, मैं यहाँ पे दोनों तरफ़ पैर करके रखी हूँ ताकि बच्चा जो है गिरे नहीं, स्लीप ना हो। और ये जो टोटो है ना, हमने बुक किया है, तो इसमें वो किसी और को तो बिठाएँगे नहीं। और वैसे भी सोनू का तबीयत ख़राब है, मैं किसी को बिठाने भी नहीं दूँगी।
अगर आज की बजाय कोई और दिन होता ना तो मैं उन्हें नहीं मना करती। टोटो वालों का क्या नियम होता है, कई बार मेरे साथ ऐसा हो चुका है, टोटो वाले ऐसा करते भी है। जैसे अगर रास्ते में उन्हें कोई भी पैसेंजर वगैरह मिल जाता है ना तो फाइनली बिठा लेता है और मैं भी ये सोचती हूँ कोई बात नहीं, दो रुपये उनका भी काम आ जाए। लेकिन आज जो है हमने पूरी तरह से बुक किया है और दिन भी करीते हैं, लेकिन क्या है आज बच्चे का तबीयत ख़राब है, अगर वो आज बिठाएँगे ना तो मुझे बहुत ही बुरा लगेगा और हो सकता है मैं मना कर दूँ। लेकिन रास्ते में कोई इंसान नहीं नज़र आ रहा, चारों तरफ देखिए बिल्कुल ही सुनसान सा पड़ा हुआ है। अब घर जाऊँगी ना तो अगल बगल में पूछूँगी कि क्या बात है, आज का दिन क्यों सुनसान है। फाइनली हम यहाँ पे घर पहुँच चुके थे। देखिए चूहों ने घर का हालत जो है पूरी तरह से कच्चूमर बना रखा है। डब्बा बोतल जो भी कुछ है रसोई में बहुत सारा मतलब गिरा रखा है। तो छोटू वहाँ पे सारा डब्बा डब्बी उठा रहा है। तो मैं ये कह रही हूँ कि अभी रख दो, पहले हाथ पाँव धो उसके बाद में करो, बोल रहा है नहीं। और ये देखिए जब हम गए थे ना तभी का ये रसोई साफ़ किया हुआ है, घर पे कोई था नहीं, आप सभी समझ सकते हैं। और जिन लोगों को भी मेरा घर गंदा लगता है उन्हें लगने दो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि घर में इंसान ही नहीं रहेगा। और मैं किसी को सफाई भी नहीं देना चाहती, जिनको जो लगना है लग सकते हैं। देखिए चूहों ने यहाँ पे भी कोई कसर नहीं छोड़ा बाकी। और पूरे बिस्तर में देखिए लेटरिंग ही लेटरिंग कर रखा है, मिंगना दिख रहा होगा आप लोगों को, पूरे बिस्तर में हो रहा है। इस बेडशीट को जो है किसी भी तरह से उठाना पड़ेगा। पहले बच्चों के सोने का इंतज़ाम करूँ, खाने का इंतज़ाम करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रही है। और खाने पीने के सामान भी ऐसा ही हो रहा है। देखिए सरसों के तेल वगैरह सब कुछ गिरा रखा है। सबसे पहले सोच रही हूँ इस कपड़े को उतार दूँ, नहीं तो है ना ऐसा लग रहा है दम घुटन सी हो रही है। एक ही कपड़े में बहुत दिन हो चुका है। लेकिन कपड़े उतारने के बाद ना सबसे पहले बच्चों के लिए खाना और बाकी जो भी है चाय पानी का जुगाड़ करना पड़ेगा। और पानी भी नहीं है, शायद पूरा कैंपर खाली पड़ा हुआ है। देखते कहाँ तक क्या हो पाता है, उसके बाद में ही बाकी का काम करूँगी। तो यहाँ पे हो रही है शाम की टाइम। देखिए यहाँ पे बाबू का हाथ में कितना मोटा छेद हो चुका है। एक ही जगह पे बहुत दिन तक ऐसे ड्रिप चराता रहा ना तो ये जगह जो है बहुत ही ज़्यादा मोटा सा छेद हो गई है। कितना दुख होता है बच्चों को इस हालत में देखकर, एक माँ ही समझ सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे रात की टाइम हो चुका था, बाबू को मैं अपने पास लेकर सो रही हूँ। वजह यह है वो चमक रहा था और उसका तबीयत पूरी तरह से ठीक तो है, यानी कि बुखार तो सही हुआ है, लेकिन उसे कमजोरी तो बहुत ज़्यादा आई हुई है। इतने दिन तक अगर कोई भी आम इंसान अगर हॉस्पिटल में रहेगा ना तो वो बड़े बड़ों की तबीयत ख़राब हो जाती है वहाँ रहने की वजह से। खैर ये तो बच्चा है और और भी ज़्यादा दवाइयाँ वगैरह चल रही है ना, अभी भी इसका दवाई चलेगा। कुछ दवाइयाँ ऐसा है जो लाना पड़ेगा, मिला नहीं था और रास्ते में कोई दुकान वगैरह भी खुली नहीं मिली थी, तो यानी एक दिन मुझे वापस से बाहर जाके लाना पड़ेगा। और छोटू जो है वो उस तरफ सो रहा है, उसे मैं पास में नहीं ले सकती क्योंकि उसे अगर लूँगी तो फिर वो सोनू को नहीं सोने देगा। तो देखिए वो कहाँ पर सो रहा है और वो वहाँ पे सोने की वजह ये है कि वो गुस्से में है कि आप उसी को सुलाते हो, मेरे को नहीं सुलाते हो तो इस वजह से वो वही सोया हुआ है। लेकिन क्या कर सकते हो, मजबूरी है। सोनू अकेला नहीं सो पाएगा एक दो दिन जब तक कि वो थोड़ा सा और स्वस्थ ना हो जाए और घर पे अभी भी आया ही है तो उसका चमक रहा है पूरी तरह से। क्या करूँ, नहीं समझ में आ रहा है। दोस्तों, आज की वीडियो को इसी से एंड करती हूँ। नमस्ते।